Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube चैनल में। और मैं आज आपके लिए एक न्यू वीडियो लेके आया हूं जिसमें हम बात करेंगे जो कि पीटीए पैरा टीचर्स हैं उनको अब regular करने की जो प्रोसेस थी वो शुरू हो चुकी है। यानी जो चौदह हज़ार शिक्षक हैं उनको नियमित करने की तैयारी शिक्षा विभाग ने भेजा प्रस्ताव, मंत्रिमंडल में होगी चर्चा। ये न्यूज़ जागरण संवाददाता शिमला से आई है। इसमें आपको बताया गया है कि प्रदेश सरकार के सरकारी स्कूलों में कार्यरत चौदह हज़ार अस्थायी शिक्षकों पीटीए, पैट और पैस को सरकार जल्द ही नियमित करण का तोहफा देने जा रही है। शिक्षा विभाग ने प्रस्ताव तैयार कर मंजूरी के लिए सरकार को भेजा है। प्रस्ताव लेट तैयार होने के कारण बुधवार को होने वाली मंत्रिमंडल की बैठक में इस पर चर्चा नहीं हो पाई। संभव है कि अगली बैठक में इस मामले में चर्चा होगी। शिक्षकों को 2018 से नियमित करना है और या 2020 में यह मंत्रिमंडल तय करेगा। सूत्रों के मुताबिक विभाग ने यह प्रस्ताव में कहा है कि यदि वर्ष 2018 से शिक्षकों को नियमित किया जाता है तो सालाना 70 करोड़ का अतिरिक्त वित्तीय बोझ सरकार पर केवल एरियल के रूप में पड़ेगा। यदि 2020 से इन्हें नियमित किया जाता है तो 11 करोड़ का ही वित्तीय भार पड़ेगा। शिक्षक 2018 से नियमितीकरण की मांग कर रहे हैं। इसका तर्क यह है कि वे हाईकोर्ट से केस जीते थे। सुप्रीम कोर्ट में यह केस तीन साल से विचाराधीन था। अब इसके पक्ष में फैसला आ चुका है। तो इसमें आपको यही बताया गया है कि जो भी टीचर्स थे, जो पीटीए, पैरा और जो भी पैस के टीचर थे, उन सबको ये एक अच्छी खबर है। तो उन सभी को मेरी तरफ से शुभकामनाएं, क्योंकि अब जो हैं वो जल्दी ही regular हो जाएंगे। मैं कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको गवर्नमेंट का ये फैसला कैसा लगा। जो चौदह हज़ार टीचर हैं उनको तो ये फैसला अच्छा लगेगा, मगर जो स्टूडेंट टेस्ट की तैयारी कर रहे हैं उनको ये फैसला कैसा लगा, अपने विचार हमारे साथ ज़रूर रखिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, have a nice day.